कोविड-19 के तहत जहां अनलॉक डाउन की प्रक्रिया लगातार शुरू होने के बाद जनजीवन सामान्य रूप से चल रहा है, वहीं बेरोजगारी के चलते लगातार युवा पीढ़ी अपराध को अंजाम देती नजर आ रही है। जहां पिछले 48 घंटों की बात करें तो दूसरी वारदात है जहां एटीएम तोड़ने का प्रयास किया गया। वहीं पूरी घटना वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई कि किस तरह से आरोपी द्वारा एटीएम तोड़ने की कोशिश कर रहा है। हालांकि दोनों ही मामलों में पुलिस की सतर्कता के चलते आरोपियों को हिरासत में ले लिया गया है। दरअसल मामला देर रात राजेंद्र नगर थाना क्षेत्र के केसरबाग ब्रिज मालिक रोड स्थित एसबीआई के एटीएम में दो अज्ञात बदमाशों द्वारा एटीएम में तोड़कर लूटने का प्रयास किया गया। घटना वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। वहीं घटना में जब तोड़फोड़ की आवाज आने लगी तो स्थानीय रहवासियों ने तत्काल इसकी जानकारी पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने घेराबंदी कर दोनों ही आरोपियों को अपनी गिरफ्त में ले लिया है। एक बार फिर पुलिस की सतर्कता के चलते बड़ी लूट की वारदात को अंजाम देने में नाकाम रहे बदमाशों की पूरी घटना बाहर लगे सीसीटीवी कैमरे में भी कैद हो गई। हर बार की तरह इस बार भी एटीएम के पास कोई भी सुरक्षाकर्मी मौजूद नहीं था। पुलिस द्वारा कई बार हिदायतों के बाद भी बैंक अपनी जिम्मेदारियों से पीछे हटकर सुरक्षाकर्मी न होने के कारण कई बार इस तरह की घटनाएं सामने नजर आती हैं। फिलहाल पुलिस हिरासत में आए दोनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। Policewala Web News से city crime reporter Sanjay Verma की रिपोर्ट।